नमिश्कार आप देख रहे हैं सीरियूस भानतों और मैं आपके साथ रजा सिंग्ग वक्त हो गया है आज की राशी चलका सितारे और ग्रह नशत्र अपनी चाल बदलते रहेंगे जानेंगे क्या है आपका राशी फलका आज का हाल तो चली जानते हैं मेश से लेकर मीन राशी का हाल मीश राशी मीश राशी के जात्कों की नेत्रतु शम्ता में वृद्धी होगी आप चिनोतियों का सामना करने में सफल रहेंगे आमदनी में वृद्धी के यूग है उपाए दो नारियल लक्षमी मंदिर में चड़ाएं वृषव राशी आप अपनी लक्षों को प्राप्त करने के लिए समर्पित होकर मेहनत करेंगे इससे आपकी आमदनी में जबरदस्त उच्छाल आएगा उपाए तिल और गुड का दान करें मिथुन राशी आप नए लोगों से मिलेंगे और अपने विचारों को प्रभावी धंग से व्यक्त कर पाएंगे आमदनी में वृद्धी के प्रबल्यूंग है उपाए कमल गट्टा लक्षमी जी को चड़ाएं करक राशी आप खुद को अपनी सीमाओं का परिक्षन करते हुए पाएंगे अपने आराम शित्र से बाहर की चीजों का चयन करें उपाए सूरी को नियमित रूप से जल दें सिंग राशी ये वो समय है जब आपको समय के हिसाब से काम करना चाहिए अपने दोस या रिष्टेदार आर्थिक मदद के लिए कहें तो मदद करने में संकोच ना करें उपाए मंगलबार का व्रत करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा कन्या राशी आपको अपने वरिष्टों से प्रिशंसा मिलेगी जिसे आपका आत्म विश्वास बढ़ेगा आज कागजी कामों में सावधानी बढ़तें उपाए बर्गत के पत्ते के साथ पास सिक्के बानकर तिजोरी में रखें तुला राशी आज आप जो काम हाथ में लेंगे उसे पूरा करना मुश्किल होगा धैरे रखें और सबसे प्रतिकूल परिस्थितियों का भी भर्पूर लाब उठाएं उपाए चंदन और जल से पीपल के व्रिक्षिक का अभिशेक करें अगर आप अपनी परिवार के सदस्यों के साथ यात्रा की योजना बना रहे हैं तो जल से जल यात्रा शुरू कर दें आपके मन में किसी कारी को लेकर निराशा बनी रह सकती है उपाए हनवान मंदर में दीप दान करें धन्यू राशी अपनी आसपास के लोगों से भावनात्मक रूप से जुड़ने से बचे नहीं तो यह आपके लिए नुकसान दे हो सकता है धन के निकासे की आशंका है इसलिए अपने खर्चों पर नज़र रखें उपाए लड़ू गोपाल की पूजा करें मकर राशी आज का दिन आपके लिए मिला जुला रहने वाला है आज आप अपने विचारों को लोगों के सामनी रखें उपाए गरीब को भुजन कराएं कुम्ब राशी आप किसी पुरानी सहयोगी के साथ समझोता कर सकते हैं व्यापार में आया विद्न किसी परिजन के सहयोग से दूर हो जाएगा उपाए हन्मान जी के सामने घी का देपक जलाएं मीन राशी आज आपको अपनी डर का सामना करना पड़ सकता है आप जिस भी काम में हाट डालेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी